आठना करूं भारतिय नारियों से मंगल सूत्र मांग बड़ी होनी चाहिए। उसके पती द्वरा मांग में सिंदूर लगाया जाता है और फिर पती की लंबी उमर के लिए वो जीवन भर अपनी मांग में सिंदूर भरती है। सिंदूर लगाने का देहिक महत्व भी है इसे हल्दी में पारा और चूना मिलाकर बनाया जाता है अपने आंतरिक गुनों के कारण पारा रक्त चाप को नियंतरित करता है तनाव को कम करता है और मांसिक को सजग रखते हुए एकागरत को बढ़ाता है। इसके साथ ही ये वैभाईक जीवन को सुखद बनाने में भी सहायक होता है। सनातन धर्म में सिंदूर का वि सेस महत्व हैं इसके बिणा पूजा पार्ट भी अधुरे माने जाते हैं। ना शीरफ सुहागिन महिलाओं के मांग में सजाने और पूजा पार्ट में काम आता है बलकि इसके कई लाब भी हैं। महरसियों ने इसका महत्व सिंदूर स्वभागे वर्धन इस तरह से बताया है, सिंदूर जहां स्वभागे का परतीक है, वह स्वास्त के लिए भी हितकारी भी है, सरीर रचना के अनुसार महिलाओं के मांग का स्थान जहां सिंदूर लगाया जाता है, वो अधिक कुमल और सम सिंदूर में रहने वाला पारा सर को ठंडा कर देता है, सिंदूर लगाने से महिलाओं की खोब सूर्थी बढ़ जाती है, उनके चेहरे पर एक तेज दिखाए देता है, जो उनके रूप को परभाव साली बना देता है, धार्मिक मानताओं के अनुसार सिंदूर लगाने के भी कई नियम होते हैं, जिनका पालन करना अनिवार है, अनिथा उनको जीवन में समस्याय उत्पन होने लगती है, उनके पती को दुख झेलना पड़ता है, धन संबंधी, स्वास्त संबंधी, परेसानिया बढ़ जाती है, सिंदूर लगाते वक्त की गई गलती मनुसियत ल जरूर करिएगा, दोस्तों को सेर करिएगा और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाईएगा, दोस्तों आज कल की महिलाएं सिंदूर लगाती हैं, कुछ नहीं भी लगाती हैं, कुछ को हर रोज सिंदूर जरूर लगाना चाहिए अगर आप नौकरी करने वाली महिला हैं या किसी कारण आप रोज मांग में सिंदूर नहीं लगा सकती तो कम से कम तीज तेहारे की दिन, साल गिरह का दिन, घर में जब भी कोई पूजा कार हो या खास कर करवा चौद का दिन हो य जैसे तेहारों के दिन पती अपनी पत्नी के मांग में सिंदूर लगाता है तो ये अतियंत सुभ माना जाता है, इसे पती पत्नी का रिष्ता और गहरा हो जाता है, कभी भी महिला को असनान किये बगएर सिंदूर नहीं लगाना चाहिए, सबसे पहले असनान कर लें, एक सामर्थ साली बनते हैं मानसिक धर्म के दोरान या घर मे अगर सूचक हो तो आप सिंदूर ना लगाएं ऐसे समय में सिंदूर लगाने से सिंदूर का निरादर हो जाता है दोस्तों वेवाहित इस्स्तियों को हमेशा सिंदूर अपने पैसों से या अपने जीवन में कलेस बढ़ जाते हैं, रिस्ते में कड़वाहता जाती है जो विवाहित इस्तरी अपनी मांग में सिंदूर को बालों के पीछे चुपा लेती हैं उसके पती को समाज में परतिश्टा नहीं मिल पाती हैं और सफलता मिलने के कारण वे कहीं पीछे रह जाते हैं, इस पिर भी आप उनसे सिंदूर लगवा लेती हैं, जो की बिल्कूल ही गलत है, हमेशा सिंदूर खुद या अपने पती के हाथों से ही लगवाएं, यही सुब कारक होता है, सिंदूर अगर गिर जाए तो यह बहुत बड़ा अपसगुन माना जाता है, इसलिए सावधानी और इसे हमेशा बच्चों के पहुंच से भी दूर रखें, अगर गलती से भी कभी आपके हाथ से सिंदूर नीचे गिर जाता है, तो उसे यहाँ वहाँ ना फेकें, इससे सिंदूर का आपमान होता है, आप मापारवती से हाथ जोड़ कर छमा माग ले, इससे असुबता ट जाएगी, उस सिंदूर को एकठा करके माथे से छुआ कर किसी पेड़ के नीचे रख दे, सिंदूर को कभी भी किसी के सामने नहीं लगाना चाहिए, इससे आपके रिष्टे को नजा लग सकती है, पती का प्यार बढ़ सकता है, अगर आप किसी के साथ हैं और आपको सिंद लेकिन ऐसे सिंदूर का गिरना अत्यांतसुब कारक माना जाता है, ये आपके रिष्टे की मजबूती की निसानी होती है, और अगर आपको सुखा सिंदूर लगाने में दिक्कत आती हैं, तो आप अपनी उंगली या फिर माचिस की तिली को थोड़ा सा गीला करके उससे मा कुल असुब माना जाता है, इससे रिष्टे में दूरियां आती हैं, दोस्तों जिनकी नई निसाधी हुई है, वे विवाह के समय इस्तमाल किया सिंदूर संभाल कर रखें, और दोस्तों यदि सूर्य और मंगल आपके लिए मारक ग्रह और उनकी महादसा या अंतरदसा चल करें, आपको किसी भी सुकल पक्ष के गुरुवार के दिन एक पीले वस्तर पर अपनी अनामिका उंगली का परयोग करके केसर मिस्रित सिंदूर से 63 नंबर लिखें, फिर उसे ले जाकर माता लक्ष्मी के मंदिर में माता के चर्नों में अर्पित करतें, ऐसा तीन इसके अलावा ऐसे भी मानेता है कि दरवाजे पर सिंदूर लगाने से देवी मालक्ष्मी की किरपा प्राप्त होती है, घर के मुख द्वार पर सिंदूर चड़ी हुई गनेज परतिमा लगाने से घर में सुक, सांती और सिम्र्द बनी रहती है, तो दोस्तों उमीद करते ह है कि गुरू जी की ये बताए हुई बातें और चेतावनी आपको जरूर पसंद आई होगी, अगर आपको यहां वीडियो अच्छी लगी है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करें, और कॉमेंट बॉक्स में जय स्रीराम, जय भगे स्वरधाम सरकार, ज जय हनुमान, जय सीताराम जरूर लिखें और इसे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं, तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, स्वास्त रहें, सुरक्षेत रहें, जय स्रीराम